तो आइए हम चर्चा करते हैं भारत के अपवाह तंत्र पर। तो मुख्य रूप से भारत के अपवाह तंत्र को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहला हिमालय अपवाह तंत्र और दूसरा है प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र। अब दोनों में यदि हम देखें तो कुछ भिन्नताएँ हैं। भिन्नताएँ कैसी? जैसे सीधे से यदि हम आ, बात करें भाई, जो हिमालय से निकलने वाली नदियाँ हैं वो हिमालय का अपवाह तंत्र, और जो प्रायद्वीपीय भारत से जो नदियाँ निकलती हैं वो प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र। अब हम इनके पानी के सोर्स पर चर्चा कर लेते हैं। पानी का सोर्स मतलब जो अपवाह तंत्र नदियाँ, चाहे वो हिमालय वाली बना रही हों या फिर प्रायद्वीपीय भारत की बना रही हों, क्या अंतर होगा? आपके दिमाग में हाँ, क्या बात आ रही है, क्या अंतर होना चाहिए पानी के सोर्स को लेकर हम कह रहे हैं तो? हाँ, यदि आप ऐसा सोच रहे हैं तो बिल्कुल सही सोच रहे हैं। हिमालय से जितनी भी नदियाँ निकलती हैं, एक तो गर्मी का जब मौसम, गर्मी के मौसम में जितनी भी हिमालय की नदियाँ निकलती हैं वो ग्लेशियर्स से निकलती हैं। हिमनद मतलब आ, उनके जल का सोर्स जो है वो हिमखंड के पिघलने से होता है। तो जब बारिश का समय होता है तो बारिश का जल उन्हें मिल जाता है, और जब गर्मी का मौसम होता है तो इन ग्लेशियर्स के पिघलने से उन्हें पानी की आपूर्ति हो जाती है। तो इससे हम कहेंगे कि पानी का सोर्स के आधार पर ग्रीष्म ऋतु में भी उन्हें पानी मिल रहा है और वर्षा ऋतु में भी। तो इस आधार पर ये नदियाँ जो हैं वो सदा वाहिनी हैं या वर्ष भर, वर्ष भर प्रवाहित होने वाली नदियाँ हैं। कि कारण हमने देखा वर्षा ऋतु में वर्षा का जल, ग्रीष्म ऋतु में ग्लेशियर्स के पिघलने से जल की आपूर्ति। लेकिन वहीं हम प्रायद्वीपीय भारत की नदियों की बात करेंगे तो इसमें हम देखेंगे कि प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ मौसमी होती हैं। मतलब कि जब वर्षा का जल मिलता है तब उनमें पर्याप्त जल की आपूर्ति हो जाती है बारिश के मौसम में। लेकिन जैसे ही जो ग्रीष्म ऋतु आती है तो ये नदियाँ जो हैं वो शुष्क हो जाती हैं, नदियों का पानी सूख जाता है क्योंकि एक पठारी क्षेत्र से प्रवाहित हो रही हैं। जैसे आपकी कृष्णा, कावेरी, गोदावरी और हिमालयीन क्षेत्र से यदि हम बात करेंगे तो गंगा है, यमुना है, सिंधु, सतलज, ब्रह्मपुत्र, ये सब नदियों का सोर्स जो है वो ग्लेशियर्स है। तो पहली आ, दूसरा अंतर हमने देखा कि एक तो आ, ये सदावाहिनी हो गई और दूसरी जो है वो शुष्क है।
एक और विशेषता यदि हम दोनों क्षेत्र से निकलने वाली नदियों की बात करें तो हम देखेंगे कि हिमालय से जितनी नदियाँ निकलती हैं उनका मार्ग, प्रवाह मार्ग जो है वो बहुत लंबा है। आप मानचित्र में ही देख लीजिए, पूरे पश्चिम से पूर्व की तरफ, चाहे हम गंगा, यमुना की बात करें, सिंधु की या ब्रह्मपुत्र की बात करें, रामगंगा की बात करें, यमुना की बात करें, तो ये एक लंबा मार्ग तय करके फिर बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। लेकिन प्रायद्वीपीय पठार को हम देखेंगे तो इस मानचित्र से आप समझ पा रहे होंगे कि एक बहुत छोटा क्षेत्र होता है। तो यहाँ से नदियों का जो प्रवाह मार्ग है, चाहे वो अरब सागर में गिरे और चाहे बंगाल की खाड़ी में गिरे, इनका मार्ग जो है वो बहुत छोटा होता है। तो प्रायद्वीपीय भारत की जो नदियां हैं वो छोटी हैं, हिमालयी नदियां जो हैं वो लंबी हैं। इसके साथ ही जो हिमालय क्षेत्र से निकलने वाली नदियां हैं या हिमालयी नदियां जो हैं वो एक लंबे मैदानी भाग से भी जो है वो प्रवाहित होती हुई आती हैं। आप यहाँ पर देख लीजिए कि यदि हम पंजाब से लेकर इधर असम तक की या बंगाल की खाड़ी तक की बात करें तो ये एक लंबा क्षेत्र है। लंबा क्षेत्र तो है, लेकिन यहाँ से यदि हम आगे बढ़ें तो हम देखेंगे कि इस कई सौ किलोमीटर के रास्ते में जो ढाल है वो आपका बहुत मंद है, मतलब मात्र 300 मीटर का ही ढाल है इस पूरे क्षेत्र में। तो इसके कारण नदी जो है वो बहुत मंद ढाल वाले क्षेत्र से होकर प्रवाहित होती है। तो इसके कारण देखेंगे कि यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा मोड़ बनाती है। नदी विसर्प या नदी मिएंडर्स जो हैं वो आपको बहुत अधिक देखने को मिलेंगे। और साथ ही साथ यहाँ पर बाढ़ का मैदान भी, क्योंकि जब भी वर्षा का मौसम होता है, वर्षा ऋतु होती है, तो इन जब मैदानी क्षेत्र से ये हिमालयी नदियाँ बहती हैं तो इन्हें बाढ़ का सामना करना पड़ता है। तो एक प्रकार से तो हम कह रहे हैं कि इस आपदाग्रस्त भी हैं, लेकिन दूसरी तरफ ये इनके लिए फ़ायदे वाली भी चीज़ हो जाती है। अब भाई आपदा भी और फ़ायदा भी कैसे? तो ठीक है, जब बारिश का मौसम आता है तो बाढ़ ग्रस्त हो जाती हैं नदियाँ, मतलब नदी का जो लेवल होता है पानी उससे बहुत ज़्यादा ओवरफ्लो होकर ये आ, उसके दाएं बाएं वाले क्षेत्र में से होकर प्रवाहित होने लगती हैं। लेकिन जैसे ही जो है बाढ़ का पानी सामान्य हो जाता है तो बहुत बड़ी मात्रा में ये सिल्ट, मृत्तिका या बजरी और रेत जैसे अवसाद जो हैं वो यहाँ पर ये नदियाँ छोड़ कर जाती हैं, निक्षेपित करके जाती हैं, जिससे यहाँ पर एक बहुत ही जलोढ़ क्षेत्र या एलुवियल सॉइल वाला एरिया हम इस क्षेत्र को पूरे इस मैदानी क्षेत्र में देखेंगे। बहुत ही उपजाऊ क्षेत्र, उपजाऊ मैदान का निर्माण होता है और हमें पता है कि इसी उपजाऊ भूमि के ही कारण यहाँ पर कृषि कार्य बहुत अच्छी तरह से किया जाता है और बहुत अच्छा उत्पादन भी यहाँ पर प्राप्त होता है और इसी कारण से यहाँ पर जनसंख्या का घनत्व भी हमें बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पर प्रायद्वीपीय भारत में नदियाँ जो हैं, इनका मार्ग बहुत छोटा होता है और ये पठारी क्षेत्र से बहने के कारण किसी भी प्रकार के नदी मोड़ जो है वो नहीं बनाती, यहाँ पर जलप्रपात का निर्माण होता है। बच्चों, अब हम इस ड्रेनेज पैटर्न या अपवाह तंत्र के प्रतिरूप को समझ लेते हैं। अपवाह तंत्र का प्रतिरूप मतलब आ, किसी भी नदी का जो अपवाह तंत्र होता है, ड्रेनेज सिस्टम जो होता है, उसकी आकृति से है। मतलब किसी अपवाह तंत्र की आकृति किस प्रकार की है उसे हम अपवाह अपवाह तंत्र प्रतिरूप कहते हैं या ड्रेनेज सिस्टम पैटर्न कहा जाता है। अब इसे ऐसे भी आप समझ सकते हैं कि कोई अपवाह तंत्र जो है वो ऊपर से देखने पर कैसा प्रतीत हो रहा है, किस प्रकार की आकृति उसमें बन रही है। अधिकतर हम देखेंगे कि जो अपवाह तंत्र या ड्रेनेज सिस्टम होते हैं किसी भी नदी का, वो गणित के ज्यामितीय आकार जो हैं, जैसे वलयाकार, वृत्ताकार, आयताकार, इस आधार पर ही जो है अधिकतर इनका नामकरण किया गया है। अब आ, इसी आधार पर इसका नामकरण तो किया गया है, इसके अतिरिक्त भी हमें और बहुत सारी आकृतियां देखने को मिलती हैं। सीधे से हम समझ समझ सकते हैं इसे कि किसी अपवाह तंत्र का आकार या आकृति कैसी दिख रही है या कैसी आकृति वो ड्रेनेज सिस्टम बना रहा है किसी भी नदी का, उसे हम ड्रेनेज पैटर्न या अपवाह प्रतिरूप कहते हैं। अब ये जो अपवाह प्रतिरूप होता है, ये आ, किसी भी नदी का अपवाह प्रतिरूप जो भी नदी बना रही है वो वहाँ पर मिलने वाली जो स्थलाकृति है, इसके साथ ही साथ जलवायु के कारण जो अपक्षय और अपरदन की प्रक्रियाएं उस स्थान पर हो रही हैं और वनस्पति आच्छादन कैसा है, चट्टानों की संरचना कैसी है, इन सब पर निर्भर करता है या डिपेंड करता है कि वहाँ पर किस प्रकार का प्रतिरूप का निर्माण हो रहा है या नदियों के द्वारा किया जा रहा है। तो मुख्य रूप से यदि हम बात करें कि हमारे भारत में जो विभिन्न प्रकार की अलग-अलग नदियां हैं, चाहे वो हिमालय से निकलने वाली हों या प्रायद्वीपीय भारत से बहने वाली नदियां हों, ये किस प्रकार के प्रतिरूप या पैटर्न का निर्माण करती हैं। तो पहला हम देखते हैं द्रुमाकृतिक अपवाह प्रतिरूप, या इसी को बोलते हैं डेंड्रिटिक ड्रेनेज पैटर्न। ये प्रतिरूप बिल्कुल उसी तरह प्रतीत होता है जैसे कि आप यहाँ पर आप एक वृक्ष को देख पा रहे हैं। एक वृक्ष में एक मोटा तना होता है और उस तने से ही जो है उसकी छोटी बड़ी शाखाएँ निकलती हैं। तो ठीक इसी प्रकार से इस नदी के प्रतिरूप में भी एक मुख्य नदी होती है और इस मुख्य नदी में उससे जो मिलने वाली छोटी बड़ी उसकी जितनी भी सहायक नदियाँ हैं और उनसे मिलने वाली उनकी जो सहायक नदियाँ हैं, सहायक नदियों की भी जो सहायक नदियाँ होती हैं, मतलब जो ट्रिब्यूटरीज उससे निकलती है उस मुख्य नदी से, वो आकर जो मुख्य नदी में मिलती हैं तो ऐसे ही प्रतीत होता है जैसे कि मुख्य नदी एक मोटा तना है, किसी वृक्ष का मोटा तना है या मुख्य तना है, और उस तने से उस वृक्ष की जो शाखाएँ आकर मिल रही हैं, ठीक उसी प्रकार इस प्रतिरूप में भी प्रतीत होता है कि उस मुख्य नदी की जो सहायक नदियाँ हैं जो उससे आकर मिल रही हैं, वो उस तने वृक्ष के तने की अलग-अलग शाखाएँ हैं। और इसी नाम इसी आधार पर इसका नामकरण जो है वो डेंड्रिटिक या द्रुमाकृतिक अपवाह प्रतिरूप पड़ा है। ये प्रतिरूप ऐसे क्षेत्र में आ, हम कहें कि विकसित होता है जहाँ पर कि समतल और चौड़ा चौरस धरातल हो और सपाट धरातल हो, वहाँ पर इस प्रकार का अपवाह प्रतिरूप जो है वो विकसित अवस्थाओं में देखने को मिलता है। और यही कारण है कि हमारे भारत के यदि हम मैदानी क्षेत्र में चले जाएं, जैसे कि गंगा है, साथ ही प्रायद्वीपीय भारत की गोदावरी है, कृष्णा है, और हिमालयी नदियों में गंगा के साथ साथ सिंधु, सतलज, ये नदियां जो हैं वो इस प्रकार के प्रतिरूप का निर्माण करती हैं। दूसरा प्रतिरूप हम देखते हैं अरीय प्रवाह प्रतिरूप या रेडियल ड्रेनेज पैटर्न। ये प्रतिरूप जो है वो उस स्थान पर होता है जहाँ पर कोई पठारी क्षेत्र हो या वलन के कारण एक ऊंचा उठा हुआ क्षेत्र, और इस ऊंचे उठे हुए क्षेत्र से हम देखेंगे कि अलग-अलग सभी दिशाओं में चारों तरफ, चारों दिशाओं में नदियां जो हैं उस ऊंचे क्षेत्र के जलाशय से निकलकर अलग-अलग दिशाओं में प्रवाहित होती हैं। तो ऐसा आ, सबसे अच्छा उदाहरण हमें कहाँ देखने को मिलेगा? हमारे भारत के अमरकंटक पठार में। अमरकंटक पठार से जो निकलने वाली नदियां हैं वो इसी प्रकार के अरीय अपवाह प्रतिरूप या radial pattern, radial drainage pattern का निर्माण करती हैं। इसमें हम देखेंगे, इस मानचित्र से आप बहुत अच्छी तरह से समझ पाएंगे, ये अमरकंटक का पठार है और इस अमरकंटक पठार से उत्तर की तरफ हम देखेंगे तो सोन नदी निकलती है, दक्षिण की तरफ आप देखेंगे वेनगंगा, पूर्व की ओर महानदी और पश्चिम की तरफ जो है नर्मदा, नर्मदा नदी का अपवाह मिल, देखने को मिल रहा है।
बच्चों, यहाँ पर आप देखिए कि महानदी जो है वो अमरकंटक पठार से ऊपर उठती हुई, यदि इस अमरकंटक पठार की स्थिति नहीं होती तो महानदी जो है वो सीधे उत्तर की तरफ निकल जाती, लेकिन बीच में अमरकंटक का ये पठार आ जाने के कारण ये यू टर्न लेकर पूर्व की तरफ मुड़ जाती है। अब ये अरीय प्रवाह, प्रवाह प्रतिरूप हुआ। इसके बाद हम देखेंगे आयताकार प्रवाह प्रतिरूप, या इसी को हम बोलते हैं रेक्टेंगुलर ड्रेनेज पैटर्न। ये प्रतिरूप जो है वो ऐसे चट्टानी क्षेत्र में या ऐसे धरातल में आ, मिलता है जहाँ पर चट्टानों में जो है वो जोड़ और भ्रंश पाए जाते हैं, और चट्टानों के ये जोड़ और भ्रंश या संधियाँ जो हैं वो हमें आयताकार रूप में देखने को मिलती हैं। तो इन जोड़ और संधियों के सहारे ही जल मार्ग जो है वो प्रवाहित होते हैं। तो ऐसे क्षेत्र में हमें आयताकार प्रवाह प्रतिरूप देखने को मिलता है। और यदि हम बात करें कि उदाहरण इसका कि हमारे भारत में किन नदियों के द्वारा इस प्रकार का पैटर्न बनाया जाता है, तो कोसी नदी है, कृष्णा का जो ऊपरी हिस्सा है वहाँ पर भी इस प्रकार का पैटर्न देखने को मिलता है। और इसके साथ ही साथ झारखंड का जो पलामू, पलामू जिला है वहाँ पर भी इसी प्रकार का ड्रेनेज पैटर्न देखने को मिलता है। फिर अगला हम आ जाते हैं समानांतर अपवाह प्रणाली या पैरेलल ड्रेनेज पैटर्न। हम इन नदियों का देखें कि ये प्रतिरूप, ये इस प्रकार का प्रतिरूप कहाँ पर विकसित होता है। तो जब भी किसी क्षेत्र में कोई नदियाँ जो है, किसी प्रदेश की नदियाँ जो हैं वो उस प्रादेशिक ढाल का, उस क्षेत्र विशेष में मिलने वाला जो ढाल है या जैसा ढाल वहाँ पर मिलता है, उस प्रादेशिक ढाल का ही जब वो नदी अनुसरण करती है तो उस क्षेत्र में हमें समानांतर अपवाह प्रतिरूप देखने को मिलता है। और हमारे भारत में पश्चिमी घाट से पश्चिम तटीय मैदान से होती हुई जो नदियाँ अरब सागर में गिरती हैं, वहाँ पर ये समानांतर अपवाह प्रतिरूप जो है वो हमें देखने को मिलता है। अब इसमें कौन-कौन सी नदियाँ हैं जो इस प्रकार का प्रतिरूप बनाती हैं, तो हम देखेंगे गोवा में जो मांडवी नदी है, जुआरी है, कर्नाटक की गंगावती, शरावती, नेत्रवती और केरल की पेरियार और पेंदा नदी जो है वो इस प्रकार के समानांतर अपवाह प्रतिरूप का निर्माण करती है। ये पश्चिमी घाट से अरब सागर की तरफ जब चलती हैं, अरब सागर में मिलने वाली होती हैं, तो पश्चिमी घाट से पश्चिम तटीय की तरफ पैरेलल पैरेलल उसी प्रादेशिक ढाल का अनुसरण करती है, क्योंकि पश्चिमी घाट का पश्चिमी ढाल जो है वो अरब सागर की तरफ है। तो इन दोनों बीच में ये समानांतर ये नदियां जो हैं वो प्रवाहित होती हैं। तो यहाँ पर हमें पैरेलल ड्रेनेज पैटर्न जो है वो देखने को मिलता है।
इसके बाद अगला है जालीनुमा प्रवाह प्रतिरूप, या इसी को हम ट्रेलिस ड्रेनेज पैटर्न कहते हैं। जब भी किसी क्षेत्र में जो धरातल की संरचना है वो क्रमशः कठोर और मुलायम चट्टानी संरचना मिलती है, मतलब पहले कठोर फिर मुलायम, तो कठोर चट्टानें जो हैं वो ऐसी ही रह जाती हैं, मुलायम चट्टानें जो हैं वो कट जाती हैं। तो यहाँ पर जो नदियाँ बहती हैं, मुख्य नदी और उसकी सहायक नदियाँ, उनके द्वारा एक जालीनुमा प्रवाह प्रतिरूप जो है उसका निर्माण किया जाता है। तो इसे हम जालीनुमा प्रवाह प्रतिरूप कहते हैं। इसके बाद अगला है आपका केंद्रोन्मुखी प्रवाह प्रतिरूप। ये अरीय प्रवाह प्रतिरूप के विपरीत हम इसे कह सकते हैं। अरीय प्रवाह प्रतिरूप में हमने देखा था कि एक ऊंचे उठे भूभाग से चारों दिशाओं की तरफ नदियां निकल रही थीं। अब केंद्रोन्मुखी प्रवाह प्रतिरूप या सेंट्रीपिटल ड्रेनेज पैटर्न के अंतर्गत हम देखेंगे कि इस प्रतिरूप में किसी एक स्थान या पानी के एक सोर्स की तरफ चारों दिशाओं से या सभी दिशाओं से आकर नदियां जो हैं वो उस क्षेत्र में मिलती हैं। और इसका आ, सबसे अच्छा उदाहरण केंद्रोन्मुखी कह रहे हैं, मतलब केंद्र की ओर सारी नदियां आ रही हैं। इसका सबसे अच्छा उदाहरण जो है वो यदि हम राजस्थान के सांभर झील में चले जाएं तो वहाँ पर ये ड्रेनेज पैटर्न देखने को मिलता है। और साथ ही पूर्वोत्तर में चले जाएं तो लोकटक झील जो है वहाँ पर भी इस प्रकार का प्रवाह प्रतिरूप मिलता है। तो बच्चों, ये हो गई बात ड्रेनेज पैटर्न की या अपवाह प्रतिरूप की। अब हम चर्चा करेंगे कि हमने देखा था कि हमारे भारत में स्थलाकृति में भिन्नता के कारण मुख्य रूप से दो प्रवाह प्रतिरूप देखने को मिलते हैं। तो इसके बाद हम सबसे पहले चर्चा करेंगे हिमालयी अपवाह तंत्र पर। बच्चों, अब हम चर्चा कर लेते हैं भारत के अपवाह तंत्र पर। तो पहले भी हमने बताया है कि भारत की जो स्थलाकृति में भिन्नता हमको देखने को मिलती है, इस आधार पर भारत में दो प्रकार के अपवाह तंत्र जो हैं वो मिलते हैं। पहला हिमालयी अपवाह तंत्र और दूसरा प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र। जो नदियां हिमालय से निकलती हैं वो हिमालय का अपवाह तंत्र का निर्माण करती हैं और प्रायद्वीपीय भारत से निकलने वाली जो नदियां हैं वो प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र का निर्माण करती हैं। तो आइए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हिमालयीन अपवाह तंत्र या हिमालय से निकलने वाली जो नदियां हैं वो जो ड्रेनेज सिस्टम बनाती है उस पर चर्चा करते हैं।
तो बच्चों, इसके पहले भी हमने जो पिछली कक्षा है उसमें पढ़ा है और ये हमको ज्ञात है कि हिमालय जो है वो एक नवीन वलित पर्वत है और हिमालय की उत्पत्ति से पहले जो हिमालय से निकलने वाली नदियाँ, या मैं कहूँ कि सबसे पहले तो मानसरोवर झील के पास से जो नदियाँ निकलती थी, जैसे सिंधु है, सतलज है, ब्रह्मपुत्र, ये सभी नदियाँ जो हैं वो हिमालय की उत्पत्ति के पहले से ही प्रवाहित होती रही हैं। फिर इसके बीच में मतलब एक तो सिंधु, सतलज, ब्रह्मपुत्र नदी जो हिमालय से निकलती है और इसके साथ ही जो प्रायद्वीपीय पठार के उत्तर से निकलने वाली नदियां हैं, जैसे कि चंबल, बेतवा, केन, ये नदियां जो हैं, ये दोनों पहले उत्तर की तरफ प्रवाहित होती थीं। तो इनके बीच में एक टेथिस सागर की स्थिति थी। टेथिस सागर की, टेथिस सागर में इन दोनों ही अपवाह तंत्र के द्वारा या इन नदियों के द्वारा जो अवसाद लाए जाते थे उनका जमाव वहाँ पर लगातार किया जाता था। और टेथिस सागर की इस भूसन्नति में हम कहें कि लगातार अवसादों के निक्षेप या अवसादों के जमाव पड़ने के कारण धीरे-धीरे उसमें वलन होने लगा और संपीड़न के कारण वलन पड़ने से वृहद हिमालय की उत्पत्ति हुई। तो बताने का तात्पर्य ये है कि जो ब्रह्मपुत्र नदी, सिंधु नदी या सतलज नदी की हम बात करेंगे, उससे पहले हम ये जान लें कि ये सभी नदियां जो हैं, जो हिमालय से निकलती हैं, ये पूर्ववर्ती नदियां हैं। पूर्ववर्ती या एंटीसीडेंट नदियां, एंटीसीडेंट रिवर्स। तो पूर्ववर्ती नदियां किसे कहते हैं हम? जो कि किसी भूखंड की उत्पत्ति के पहले से ही उसमें प्रवाह होता रहा है। तो अभी हमने देखा कि ये दोनों ही नदियों का जो प्रवाह है, इन नदी तंत्रों का जो प्रवाह है वो पहले से ही होता रहा और इनके जो अवसाद हैं वो टेथिस सागर में लगातार जमाव इनका होता रहा, जिसके कारण टेथिस सागर या टेथिस भूसन्नति में दबाव पड़ा और वलन पड़ने से वृहद हिमालय की उत्पत्ति हुई। तो वृहद हिमालय की जो उत्पत्ति थी वो धीरे-धीरे हुई, क्रमशः वो धीरे-धीरे ऊपर की तरफ उठा, लेकिन ब्रह्मपुत्र नदी ने अपना मार्ग परिवर्तित नहीं किया, ना ही सिंधु और सतलज नदी के द्वारा अपना मार्ग जो है वो परिवर्तित किया गया। इन नदियों ने क्या किया कि जैसे ही वृहद हिमालय धीरे-धीरे ऊपर की तरफ उठा तो इन्होंने इस श्रेणी को काट कर, इन पर्वत श्रेणी को काट कर, काटते हुए अपनी घाटी को बनाए रखा और पहले वाली ही जो घाटी है वो उसको और गहरा करते गए और उसी में उनका बहाव जो है वो होता रहा।
और इस प्रकार से ये पूर्ववर्ती नदी जो है वो कहलाई। अब फिर हम देखेंगे वृहद हिमालय की उत्पत्ति के पहले सिंधु, सतलज और ब्रह्मपुत्र नदी की उत्पत्ति हुई, तो ये मध्य हिमालय और शिवालिक श्रेणी से शिवालिक श्रेणी के लिए क्या हो गई, पूर्ववर्ती हो गई। फिर आ, समय के साथ साथ जो है वृहद हिमालय की उत्पत्ति के बाद उससे जो निकलने वाली नदियां थी और साथ ही उत्तरी प्रायद्वीपीय पठार से जो नदियां जाती थी वो क्रमशः फिर से उस भूसन्नति में लगातार अवसादों का जमाव करती गई। और फिर से अवसादों के जमाव के कारण ये हुआ कि उसमें संपीड़न दबाव के कारण वलन पड़ा और उसके बाद फिर मध्य हिमालय की उत्पत्ति हुई। तो मध्य हिमालय जैसे मध्य हिमालय से जैसे गंगा है, यमुना नदी, कोसी नदी, इन नदियों की उत्पत्ति हुई। तो ये जो नदियां थी वो मध्य हिमालय और शिवालिक के लिए क्या हो गई, पूर्ववर्ती नदियां, क्योंकि ये गंगा, यमुना या कोसी नदियों ने भी मध्य हिमालय की उत्पत्ति के बाद या मध्य हिमालय की उत्पत्ति से अपना मार्ग परिवर्तित नहीं किया, बल्कि इस माउंटेन रेंज को, इस पर्वत श्रेणी को काट कर अपनी घाटी को और गहरा किया और गहरे गहरे गार्ज का निर्माण किया। फिर क्रमशः हम देखेंगे कि लगातार फिर से मध्य हिमालय और वृहद हिमालय से जो नदियां निकलती थी उनका जो जमाव है वो उसी भूसन्नति में लगातार उनके द्वारा अवसादों का जमाव होता रहा और क्रमशः कांग्लोमरेट है, चूना पत्थर है, बलुआ पत्थर है, इन अवसादों का जमाव उसमें आ, किया जाता रहा। तो फिर शिवालिक की उत्पत्ति के पहले हम देखेंगे कि जो सिंधु नदी थी और ब्रह्मपुत्र नदी, ये तो पूर्ववर्ती नदियां हमने कहा ही, लेकिन ब्रह्मपुत्र नदी का जो अपवाह था वो मध्य हिमालय के दक्षिणी पर्वतपात पर, मतलब मध्य हिमालय की जो स्थिति है उसके दक्षिणी पर्वतीय ढाल पर या उसके पर्वतीय हम कहें कि निचले हिस्से में पर्वतीय पाद पर उसी के सहारे सहारे वो पूर्व से पश्चिम की ओर प्रवाहित होती हुई जाकर सिंधु नदी से मिलती थी और सिंधु नदी से मिलकर फिर अरब सागर में जो है अपना जल विसर्जित करती थी। लेकिन जब शिवालिक की उत्पत्ति हुई, जैसा हमने बताया कि फिर से इन नदियों के द्वारा वृहद और हिमालय, वृहद और मध्य हिमालय की नदियों के द्वारा जो है इस भूसन्नति में फिर से पुनः जमाव किया गया और इस जमाव के होने के बाद फिर से उसमें दबाव और संपीड़न के कारण वलन की स्थिति बनी और जो है तीसरा जो है शिवालिक श्रेणी की उत्पत्ति हुई। और जिस समय शिवालिक श्रेणी की उत्पत्ति हुई उसी समय हम देखेंगे कि जो दिल्ली कटक है ये ऊपर की तरफ उठा।
और ये दिल्ली कटक के ऊपर उठने से जो इंडो ब्रह्म नदी थी उसका मार्ग जो है वो अवरुद्ध हो गया। अब आप ये सोच रहे होंगे कि इंडो ब्रह्म नदी क्या है, है ना? तो अभी जो हमने कहा ना कि ब्रह्मपुत्र नदी जो है वो शिवालिक की उत्पत्ति के पहले मध्य हिमालय के दक्षिण पर्वत पाद के सहारे सहारे जो है वो समानांतर उसके बहती थी और किस दिशा में? पूर्व से पश्चिम की तरफ। फिर वो सिंधु नदी से मिल जाती थी और सिंधु नदी से मिलने के बाद अरब सागर में अपना जल गिराती थी। तो ये नदी तंत्र का ही नाम जो था वो इंडो ब्रह्म या शिवालिक नदी इसे कहा जाता था। उसके बाद फिर क्रमशः भारतीय प्लेट के उत्तर पूर्व की तरफ खिसकने के कारण फिर उसमें जैसे ही गतिशीलता आई वो मूव करता गया भारतीय प्लेट जो है वो उत्तर पूर्व दिशा में। तो भारतीय प्लेट के गतिशील होने के कारण फिर से दबाव पड़ा और इसके कारण ही इसके फलस्वरूप हम देखेंगे कि शिवालिक श्रेणी की उत्पत्ति हुई और इस शिवालिक श्रेणी की उत्पत्ति के समय ही ये जो दिल्ली कटक है ये भी ऊपर की तरफ उठा और इस दिल्ली कटक के ऊपर उठने के कारण हम देखेंगे कि ये जो इंडो ब्रह्म नदी है उसका मार्ग अवरुद्ध हो गया। हम कहें कि एक प्रकार से ये जल विभाजक का काम आ, करता है, कौन से? सिंधु नदी और ब्रह्मपुत्र नदी के बीच में। और इसके द्वारा ऊपर उठने से एक जल विभाजक का काम करने से नदी का मार्ग जो है वो अवरुद्ध हो गया। फिर ब्रह्मपुत्र नदी ने जो अपना मार्ग परिवर्तित कर लिया और ये परिवर्तित मार्ग से प्रवाहित होने लगी, जो हमें वर्तमान स्वरूप में देखने को मिलता है, चाहे वो गंगा हो, ब्रह्मपुत्र हो और सिंधु नदी, जो हमें वर्तमान अभी इसकी जो अभी जो इसका हमें सिस्टम देखने को मिलता है, ये वर्तमान समय का जो प्रारूप है वो उसी समय आया जब शिवालिक श्रेणी की उत्पत्ति हुई और शिवालिक श्रेणी की उत्पत्ति के समय जो है वो अरावली कटक ऊपर की तरफ उठा और एक जल विभाजक के रूप में होने से ये वर्तमान स्वरूप जो है वो सामने आया। हम ये देखेंगे कि चाहे वो वृहद हिमालय की उत्पत्ति हुई हो या मध्य हिमालय की उत्पत्ति हुई हो, इनकी उत्पत्ति से पहले ही जो सिंधु, सतलज या ब्रह्मपुत्र नदियाँ प्रवाहित होती थीं और उत्पत्ति के बाद भी जो है वो इन श्रेणियों को काटकर उन्होंने अपनी घाटियों को गहरा किया और एक गार्ज का निर्माण किया। तो इसमें आपको जानना चाहिए कि जम्मू कश्मीर में सिंधु नदी ने सिंधु गार्ज का निर्माण किया है, हिमाचल में सतलज नदी ने शिपकिला गार्ज का निर्माण किया है और अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्र नदी ने कोरबा गार्ज का निर्माण किया है।
तो आ, हमने चर्चा की कि सिंधु, सतलज, ब्रह्मपुत्र या हिमालय से निकलने वाली जो भी नदियाँ हैं और उनका जो अपवाह तंत्र है, अभी जो वर्तमान में हमें दिखता है, ये प्राचीन समय में जो है वो इसकी क्या स्थिति थी, ये हमने पूरा समझ लिया। और जब बच्चों ये आपको इसलिए भी बताना ज़रूरी था कि जो हमने ड्रेनेज पैटर्न पढ़ा था, प्रवाह प्रतिरूप, तो उसमें आपका ये एक पूर्ववर्ती नदी जो है ये भी आता है। पूर्ववर्ती नदी, हाँ, I hope आप समझ गए होंगे, किसी स्थल भूखंड के ऊपर उठने से पहले से जो नदियाँ वहाँ पर प्रवाहित होती रही हैं और उस भूखंड के ऊपर उठने के बाद भी जब नदियाँ अपना मार्ग परिवर्तित नहीं करती हैं तो उन्हें हम पूर्ववर्ती नदी या एंटीसीडेंट रिवर कहते हैं। हम हिमालयी नदियों और प्रायद्वीपीय नदी के बीच अंतर को देखते हैं। कुछ प्रमुख बिंदुओं पर हम चर्चा करते हैं, जैसे पहला, उत्पत्ति स्थान। तो नेचुरली है कि हिमालयी नदियाँ जो है वो हिमालय के ग्लेशियर से उत्पन्न होती हैं और प्रायद्वीपीय नदियाँ प्रायद्वीपीय पठार से। प्रायद्वीपीय पठार में भी या तो वो मध्य हाईलैंड से होती हैं या पश्चिमी घाट से इनकी उत्पत्ति होती है। दूसरा बिंदु है प्रकृति। हिमालयी नदियों की जो प्रकृति है, ये नदियाँ सदा वाहिनी हैं और इनमें वर्ष भर पानी रहता है, लेकिन प्रायद्वीपीय नदियाँ मौसमी नदियाँ हैं और अधिकतर ये नदियाँ जो हैं वो ग्रीष्म ऋतु में इनका पानी सूख जाता है। यदि हम जल निकासी की बात करें, मतलब ये किस समुद्र में या किस तरफ जो है अपना जल विसर्जित करती हैं और इनके प्रतिरूप जो इनका अपवाह द्रोणी है वो किस प्रकार के प्रतिरूप का निर्माण करती हैं। तो हिमालयी नदियाँ जो हैं वो वृक्षाकार या डेंड्रिटिक पैटर्न बनाती हैं और प्रायद्वीपीय नदियाँ जो हैं वो अधिकतर रेडियल और आयताकार प्रतिरूप का निर्माण करती हैं। तीसरा या नेक्स्ट बिंदु है लंबाई। हिमालय से निकलने वाली जो नदियाँ हैं वो लंबाई में बड़ी हैं, जैसे ब्रह्मपुत्र नदी जो है वो लगभग 2900 किलोमीटर लंबी है, लेकिन प्रायद्वीपीय नदियाँ लंबाई में बहुत छोटी हैं, जैसे गोदावरी नदी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है, लेकिन इसकी लंबाई सिर्फ 1500 किलोमीटर है।